गुड इवनिंग बच्चों, आज की क्लास में हम लोग बातचीत करने वाले हैं आपके पहले चैप्टर chemistry के first chapter chemical reaction and equation के बारे में। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, चैप्टर का नाम स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। पिछली क्लास में हमने आपको बता दिया था क्या कि हम अब नहीं रुकने वालों में से हैं, यानी कि अब हम पढ़ने वाले हैं केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, यानी कि हमारा chemistry के जो पांच चैप्टर सिलेबस में हैं, जिसमें से एक चैप्टर cbsE ने डिलीट कर दिया है, वो हमारे सिलेबस में नहीं है। फिर भी हमने कल की क्लास में कहा था कि उसे हम पढ़ेंगे। ठीक है, पढ़ेंगे, अच्छी बात है, लेकिन हमारे साथ सवाल ये है कि केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन ये हमारा चैप्टर है और इस चैप्टर की आज हम करने वाले हैं शुरुआत, जहां पर आज इस इंट्रोडक्शन के बाद जो सेकंड क्लास होगी, इस सेकंड क्लास में हम लोग बातचीत करेंगे what is chemical reaction and equation, यानी कि आज की क्लास में हमें ये डिस्कस करना है कि केमिकल रिएक्शन क्या होता है और केमिकल इक्वेशन क्या होता है। यानी कि हमें आज की क्लास में केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन पर ही पूरी की पूरी बातचीत करनी है। जैसा कि हमने पिछली क्लास में आपको बताया था, गौर करिएगा क्या बताया था हमने। आपसे ये कहा था कि हम केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन पढ़ने से पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को हमें जानना जरूरी है। वो बेसिक कॉन्सेप्ट हमने आपको पढ़ने के लिए कहा था, उम्मीदन आप उसे पढ़ चुके होंगे। अगर बेटा उसको पढ़ लिया होगा आपने, तो हम जानदार तरीके से सीखने जा रहे हैं what is chemical reaction and what is chemical equation, difference between chemical reaction and equation, what is reactant and what is product, why reaction take place. इन सभी क्वेश्चंस का जवाब हम देंगे आज के इस लेक्चर में अपने YouTube channel the secret of chemistry पर। उम्मीद है हम आपको ये बेहतरीन तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे और हम भी आपसे आशा करते हैं कि ये पूरा का पूरा पार्ट आप हमारे साथ बिल्कुल अच्छे तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। अब देखिए, एक छोटा सा सवाल है कि पहली चीज तो ये आती है बेटा कि रिएक्शन क्या होता है, है ना। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट देखिए, आप समझिएगा कि हम आपके सामने हैं, ये ऑफलाइन सेशन है तो आपको बहुत बेहतरीन समझ में आएगा। डिसिप्लिन्ड वे में बैठेंगे तो भी बेटर समझ में आएगा। खुद को अब आप परख चुके हैं और खुद को अगर परख चुके हैं तो उसके बेसिस पे काम करेंगे तो मुझे लगता है कि उम्मीद यही होगी कि आप बेटर कर पाएंगे। सबसे पहला सवाल है what is chemical reaction. Chemical reaction से पहले क्वेश्चन आता what is reaction, यानी कि नाम से हमें पता चलता है, क्या नाम से पता चलता है कि what is reaction. Topic हमें क्या पता चला कि रिएक्शन क्या होता है, यानी कि सबसे पहले कॉन्सेप्ट में हम ये डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि what is reaction. अगर हम ये आपसे कहें कि what is reaction तो हम क्या पढ़ने वाले हैं, जरा गौर करिएगा। यानी कि हमें समझना है, पहला कॉन्सेप्ट है what is reaction, यानी कि अगर हम ये डिस्कस करें बेटा कि what is reaction, तो रिएक्शन का मतलब क्या होता है ये हमें समझना है।
हमने कहा कि रिएक्शन को हम दो पार्ट में अगर क्लासिफाई कर लें तो फर्स्ट पार्ट होगा री और सेकंड पार्ट होगा एक्शन। यानी कि हम कह सकते हैं री मतलब होता है दोबारा और एक्शन मतलब एक्ट करने की बात हो रही है कि बार बार एक्शन अगर होगा तो वह रिएक्शन कहलाएगा। लेकिन अब सवाल यह है कि एक्शन करेगा कौन, ये भी तो क्वेश्चन आता है ना। जैसे हम कहते हैं हम रिएक्ट कर देंगे, हम रिएक्ट कर दें तो ठीक है। जैसे घर में आप किसी को कुछ बोल देते हैं तो भी कहते हैं आजकल बहुत रिएक्ट करने लगे हो। तो रिएक्ट करने का मतलब क्या हुआ, दोहराना। आप दोबारा किसी चीज को कर रहे हैं। तो रिएक्ट कब कोई करता है, अगर ये क्वेश्चन मन में अराइज हो जाए तो उसका जवाब हमें कैसे मिलेगा। हम कहते हैं कोई रिएक्शन तब करता है जब वह अनस्टेबल होता है। यानी हम कहते हैं रिएक्शन कौन करेगा, जो अनस्टेबल होगा। जो स्टेबल होगा उसको रिएक्शन करने की क्या जरूरत है, है ना। जो अनस्टेबल होता है वही रिएक्शन करता है। यानी कि और कोई रिएक्शन करता क्यों है, कहें अनस्टेबल कोई है तो रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करने के बाद एक स्टेबल प्रोडक्ट बनाता है, यानी जो बनता है वह स्टेबल होता है। यानी कि हर कोई स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए रिएक्शन करता है। यानी कि हमारा पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया। हमने क्या डिस्कस किया आपसे, हमने कहा कि what is chemical reaction. तो केमिकल रिएक्शन तो हमने बताया कि रिएक्शन पहली बात थी इसके अंतर्गत, और रिएक्शन में हमने आपको समझाया कि रिएक्शन क्या होता है और रिएक्शन क्यों होता है। पहली बात थी, जरा गौर करिएगा, पहला कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया what is reaction. हमने ये कहा रिएक्शन मतलब बार बार एक्शन करने की बात, तो री प्लस एक्शन एक पार्ट हमने यहां पर डिस्कस कर लिया आपसे। दूसरी बात आई कि रिएक्शन कौन करता है, तो हम कहते हैं कि जो अनस्टेबल होते हैं वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और एक स्टेबल प्रोडक्ट बनाने के लिए रिएक्शन होता है। यानी कि रिएक्शन क्यों होता है, तो टू गेन स्टेबिलिटी, यानी कि स्टेबिलिटी को प्राप्त करने के लिए ही रिएक्शन होता है। कहे वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कौन करता है, यानी कि कौन है जो रिएक्शन करता है। कहे वो एक लोग अकेले नहीं हैं, एक से अधिक लोग हैं जो आपस में मिलते हैं और रिएक्शन करके कुछ नया बनाते हैं, और जो नया बनता है वह प्रोडक्ट कहलाता है। कहें जो रिएक्शन करते हैं वो कहलाते क्या है, कहें जो रिएक्शन करते हैं वो रिएक्टेंट कहे जाते हैं। कहें जो बनता है वह क्या कहलाता है, वह प्रोडक्ट कहलाता है। ये भी बात समझ में आ गई। हमने कहा कि फिर रिएक्टेंट होते कौन है, कहते हैं जिनके अंदर रिएक्ट करने की क्षमता होती है, यानी which have tendency to react. यानी हम ये कह सकते हैं कि जिसके अंदर रिएक्ट करने की क्षमता होती है, कैपेसिटी होती है, वह रिएक्टेंट कहलाते हैं। बेटा फिर सवाल आया कि ये प्रोडक्ट क्या होता है, रिएक्टेंट तो ठीक है, हम कहते हैं which obtained आफ्टर the reaction, यानी किसी रिएक्शन के बाद जो बनते हैं वह क्या कहलाते हैं, आफ्टर the reaction. हमने कहा कि जो रिएक्शन के बाद ऑब्टेन होता है, बनता है, जिसकी प्रॉपर्टीज नई होती हैं, वह क्या कहलाता है, वह आपका कहलाता है प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट हमने समझ लिया कि रिएक्टेंट का मतलब जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, और जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं वो अनस्टेबल होते हैं, और रिएक्शन होने के बाद जो बनता है वो प्रोडक्ट होता है, वो स्टेबल होता है। तो यानी कि हमने कहा which have tendency to react is known as reactant, the substance which obtained after the reaction is known as product. अच्छा, इतनी बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। यानी हमने ये समझा कि रिएक्शन दो या दो से अधिक के बीच में हो रहा है, जो लोग अनस्टेबल हैं वो रिएक्शन करके एक स्टेबल प्रोडक्ट बनाते हैं। बात सही है। ये तो सर डेली लाइफ का कॉन्सेप्ट हो गया। आपने कहा कि दो लोग बहुत ज्यादा अनस्टेबल थे, आपस में लड़ गए, झगड़ा कर लिए, बाद में प्रोडक्ट बना, झगड़ा करने के बाद कुछ दिन तक शांति चलती है क्योंकि प्रोडक्ट स्टेबल हो जाता है। तो हम कहते हैं दो या दो से अधिक रिएक्टेंट आपस में मिलकर के एक प्रोडक्ट बनाते हैं, और जो प्रोडक्ट होता है उसकी नई प्रॉपर्टी होती है, और यही क्या कहलाता है, यही स्टेबिलिटी का केस बताया गया। बात बिल्कुल पते की थी, चीजें समझ में भी आ गई। लेकिन अब हम इसके थोड़ा और आगे बढ़ेंगे और अगले कॉन्सेप्ट पर आपसे डिस्कस करेंगे। उससे पहले कि आपको यह मालूम होना चाहिए, जैसे हमने पढ़ा कि रिएक्शन के बारे में, हम कहते हैं कि ए और बी जो अनस्टेबल है वो रिएक्शन किया, और रिएक्शन करने के बाद जो प्रोडक्ट बना वो स्टेबल हो जाएगा। लेकिन सर डेली लाइफ में तो समझ में आ रहा है स्टेबल हो जाएगा, लेकिन केमिकल की लाइफ में क्या होता है, एलिमेंट्स की लाइफ में क्या होता है, एलिमेंट्स की स्टेबिलिटी या अनस्टेबिलिटी किस बात पर डिपेंड करती है, ये भी तो हमें समझना होगा। और हम जानते हैं when two or more than two reactant combine to form new product with new property is known as chemical reaction. जैसे आपको हम बताएं, फिर से सुनना, हम कहते हैं कि अगर केमिकल रिएक्शन की बात करें तो केमिकल रिएक्शन को हम कैसे पढ़ते हैं, हम कहते हैं when two or more than two reactant combine to form a new product with new property is known as chemical reaction. यानी जब दो या दो से अधिक रिएक्टेंट को मिलाते हो, एक नया प्रोडक्ट बनाते हो, और जो प्रोडक्ट होता है उसकी प्रॉपर्टी नहीं होती है, तो वह केमिकल रिएक्शन कहलाता है। सही बात है। अच्छा बेटा ये बताओ कि जिसको आप मिला रहे हो उसकी जैसी प्रॉपर्टी ये नहीं शो करेगा, यानी सी की प्रॉपर्टी ए और बी से डिफर होगी, यानी कि सी की प्रॉपर्टी कुछ अलग होगी, उस रिएक्टेंट की प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं करेगा। बात सही है, समझ में आ गई। लेकिन कभी आपने सुना है, आपने ये भी सुना होगा कि लोग कहते हैं कि रिएक्शन हुआ, लोग जैसे कहते हैं ना कि शादी के बाद बदल गए, आप सुनना, कहते हैं ना कि शादी के बाद लोग बदल जाते हैं। बेटा बदलना chemistry का नियम है, अगर वो बदले ना तो क्या होगा मालूम है, जैसे कहें कि शादी के बाद लोग बदल गए, तो ये जो सी नाम का प्रोडक्ट बन रहा है ये शादी के बाद ही तो बना, यानी कि ये प्रोडक्ट जो बना इसकी प्रॉपर्टी क्या होगी, नहीं होगी। तो ए और बी की प्रॉपर्टी क्या होगी, क्या सी ए और बी की प्रॉपर्टी फॉलो करेगा क्या? नहीं। अगर सी ए और बी की प्रॉपर्टी फॉलो करने लगेगा तो फिर ये क्या हो जाएगा, ये बैकवर्ड रिएक्शन हो जाएगा, फिर कोई मीनिंग ही नहीं निकलेगी। तो अगर कोई कहता है कि शादी के बाद ये बदल गए, तो बेटा बदलना उनकी मजबूरी नहीं, ये chemistry का नियम है। क्योंकि अगर वो नई प्रॉपर्टी नहीं शो करेंगे, अपने रिएक्टेंट की प्रॉपर्टी शो करेंगे, तो उनका प्रोडक्ट कभी स्टेबल नहीं होगा। तो जो लोग ये कहते हैं उनको समझाइए कि ये chemistry का नियम है और chemistry के विषय पर ही हम चर्चा कर पाएंगे और इसी से जीवन चलेगा। तो आपको ये बात समझ में आ जानी चाहिए। अब हम इससे थोड़ा और आगे चलते हैं। हमने समझा रिएक्शन क्या होता है, क्यों होता है, रिएक्टेंट क्या होता है, प्रोडक्ट क्या होता है, दोनों को डिफाइन कर लिया। रिएक्टेंट की प्रॉपर्टी प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी से डिफरेंट होती है, प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी नहीं होती है बेटा रिएक्टेंट की प्रॉपर्टी से वह मैच नहीं करती है। और एक हमने कहानी भी आपको सुना दी। अब हमें अगली बात में क्या डिस्कस करना है, अब हमें अगली बात में ये डिस्कस करना है, यहां तक तो ठीक था, सीन पूरा समझ में आ गया, लेकिन सर एक बात हमें बताइए कि अगर ये इस तरह से चलता रहा, आपने कहा कि केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन के लिए ए और बी को मिलाइए, सी नाम का एक प्रोडक्ट बनाइए, ए और बी को आप रिएक्टेंट कहेंगे और जो सी बनेगा वह प्रोडक्ट कहलाएगा। हमें कोई आपत्ति नहीं है सर, आपने कह दिया हम एक्सेप्ट कर लिए, ठीक है। लेकिन सर हमारा एक छोटा सा सवाल ये था कि अगर आप कहते हैं ये दोनों रिएक्ट करके प्रोडक्ट बना रहे हैं, हम एक्सेप्ट कर ले रहे हैं, लेकिन अगर हम एलिमेंट की केस में लें तो वो कौन से एलिमेंट हैं जो रिएक्टेंट में कंसीडर हो रहे हैं, वो कौन से एलिमेंट हैं, वो कौन लोग हैं ए और बी में जो रिएक्शन करना चाहते हैं। बेटा जो स्टेबल नहीं है वही तो रिएक्शन करना चाहेंगे। सर हमको कैसे पता चलेगा कौन स्टेबल है कौन नहीं स्टेबल है? ये जानने के लिए हमें नोबल गैस की जानकारी होनी चाहिए। हम पढ़ते हैं हे नीलम और करीना जीते रहना, हे नीलम और करीना जीते रहना, ये इतनी क्या है, ये सारी नोबल गैसेज हैं, ये नोबल गैसेज हैं और ये सभी नोबल गैसेज स्टेबल हैं। तो हर कोई नोबल गैस की प्रॉपर्टी शो करना चाहता है, हर कोई एलिमेंट स्टेबल होना चाहता है, हर कोई नोबल गैस के कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करना चाहता है। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो पढ़े ही होंगे। हीलियम के आउटर मोस्ट में दो होता है, ये डुप्लेट का कॉन्फ़िगरेशन बनाता है। बाकी सभी के आउटर मोस्ट में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो ऑक्टेट का कॉन्फ़िगरेशन बनाता है। तो बेटा आपको ये समझाया जाता है कि हर कोई एलिमेंट डुप्लेट या ऑक्टेट बनाना चाहता है, वह अपने आउटर मोस्ट सेल में या तो दो या तो आठ इलेक्ट्रॉन रखना चाहता है। इसीलिए हम ये कहते हैं कि जो रिएक्टेंट है वो अनस्टेबल है, क्योंकि वह भी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करना चाहता है। कहते हैं कि रिएक्टेंट अगर अनस्टेबल है तो वह रिएक्शन करके एक प्रोडक्ट बनाएगा, जो प्रोडक्ट बनाएगा वह प्रोडक्ट नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अगर अटेन कर पाएगा तो वह प्रोडक्ट स्टेबल हो जाएगा। ऐसी केस में केमिकल रिएक्शन यही कहलाएगा। तो उम्मीदन ये बात हम आपको समझा ले गए। अब हम चलते हैं कि वो कौन से हैं जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं।
और बेटा रिएक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए या तो ये ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन का रोल करेंगे प्ले, या तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से क्या करेंगे, ये ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करना चाहते हैं, इसीलिए ये हमेशा रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। तो आपको अगली बात ये पता चल गई कि नोबल गैसेस को छोड़ करके बाकी सभी एलिमेंट अनस्टेबल हैं। वो स्टेबिलिटी को प्राप्त करने के लिए, यानी वो ऑक्टेट या डुप्लेट रूल बनाने के लिए वह आपस में रिएक्शन करते हैं, या तो वह इलेक्ट्रॉन को देते हैं, या तो वो इलेक्ट्रॉन को लेते हैं, या तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन करते हैं। ऐसी केस में नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करते हैं और एक स्टेबल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं। ये पूरी की पूरी बात हमने आपको समझा दी कि वो कौन है जो रिएक्शन कर रहे हैं। अब हमें समझ में आ गया कि सर जैसे हमने कहा कि सोडियम को क्लोरीन से रिएक्ट कराया और अगर हमने N A C L पाया, तो सर ये बात अगर हम सर डिटेल में समझना चाहें तो सोडियम Na है, क्लोरीन Cl है। हमने कहा सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो आठ एक होता है, क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो आठ सात होता है। अब जरा सोचिए, सोडियम और क्लोरीन की साइज सेम है क्योंकि तीन सेल इसमें है, तीन सेल इसमें है। अब सोडियम क्या कहता है कि हम अपना एक इलेक्ट्रॉन दे देंगे, क्लोरीन ने कहा हम तुम्हारा एक इलेक्ट्रॉन ले लेंगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारे एक इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने के बाद हम अपने आउटर मोस्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन रखेंगे और हम भी ऑक्टेट रूल को फुलफिल करेंगे। सोडियम ने कहा कि अगर तुम हमारा एक इलेक्ट्रॉन ले लेती हो ले लेते हो तो ऐसी केस में हमारे पास ऑक्टेट हो जाएगा, यानी वैलेंस इलेक्ट्रॉन आठ हो जाएंगे। ऐसी केस में क्या होगा कि सोडियम कहता है कि हम Na plus बनाएंगे, यह इलेक्ट्रॉन को ले रही है, इसे हम नॉन मेटल कह देते हैं। सोडियम ने Na plus बनाया, क्लोरीन ने Cl minus बनाया, दोनों के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पाया गया, जिसकी वजह से ये N A C L बना लिया। N A C L जब ये बनाया तो यहाँ भी ऑक्टेट है, यहाँ भी ऑक्टेट है, इसका मतलब सोडियम क्लोराइड जब बनता है तो ये स्टेबल हो जाता है और यह एक स्टेबल प्रोडक्ट कहा जाएगा। तो ये तो पूरी कहानी हो गई इसकी। उम्मीदन ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो रिएक्शन में पार्टिसिपेट वही करेंगे जो हमारे स्टेबल कहलाएंगे, यानी जो स्टेबल होंगे वही रिएक्शन में, जो अनस्टेबल होंगे वही रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे और पार्टिसिपेट करने के बाद जो प्रोडक्ट बनाएंगे वो बेटा बिल्कुल स्टेबल हो जाएगा। अब जरा एक छोटा सा एग्जांपल आपको समझाता हूं, एक कॉन्सेप्ट छोटा सा और बताता हूं। जैसे रिएक्शन में अगली बात क्या आती है, रिएक्शन दो प्रकार के होते हैं। हमारे यहाँ मार्केट में दो तरह के रिएक्शन आते हैं, एक फिजिकल रिएक्शन है और एक केमिकल रिएक्शन है। हम दोनों समझाते हैं कि फिजिकल इंटरेक्शन क्या होता है और केमिकल इंटरेक्शन क्या होता है। अगर हम कहते हैं एक फिजिकल रिएक्शन है और एक केमिकल रिएक्शन है, तो दोनों इंटरेक्शन की बात करें बेटा, एक फिजिकल इंटरेक्शन है, दूसरा क्या है हमारा केमिकल इंटरेक्शन है। तो दो तरह के इंटरेक्शन के कॉन्सेप्ट का डिस्कशन हम आपके साथ कर रहे हैं। अगर हमने आपको समझाया कि एक फिजिकल रिएक्शन है, दूसरा केमिकल रिएक्शन है, तो दोनों पर गौर करिएगा। फिजिकल रिएक्शन का मतलब ये हुआ कि इसमें एक बॉडी दूसरे के कांटेक्ट में आती है, ठीक है, कांटेक्ट में आती है लेकिन फिर से वह रिवर्स हो जाती है। यानी ऐसे समझो, फिजिकल रिएक्शन का मतलब फिजिकल चेंज है ना, फिजिकल चेंज के बारे में आपने सुना होगा। और केमिकल रिएक्शन का मतलब क्या हो गया, केमिकल चेंज, ठीक है। इसमें हम केमिकल चेंज की बात करते हैं। यहीं से एक नया टर्म आता है कि फिजिकल चेंज जो होता है वह रिवर्सिबल होता है, जबकि केमिकल चेंज जो होता है वह इरिवर्सिबल होता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि इरिवर्सिबल ये हो गया केमिकल चेंज और ये क्या हो गया बेटा, रिवर्सिबल हमारा फिजिकल चेंज। यानी कि हम एक को फिजिकल चेंज कहते हैं और दूसरे को क्या कहते हैं, केमिकल चेंज कहते हैं। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। अब जरा समझना, फिजिकल चेंज का मतलब एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हुआ हो लेकिन फिर वह अपने ओरिजिनल स्टेट में आ जाए तो फिजिकल चेंज। केमिकल चेंज का मतलब ये होता है एक फॉर्म से दूसरे में जाए लेकिन वापस न लौट के आए तो वह इरिवर्सिबल होगा, यानी जो रिवर्स ना हो सके। और फिजिकल चेंज में क्या होता है, रिवर्सिबल की कंडीशन है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल हम आपको समझाएं, सपोज करो एक टीचर ने एक बच्चे को मार दिया क्लास में, सजा दी किसी तौर पर। अब जरा समझना है, बहुत लाइटली लेना है इसको, अदरवाइज नहीं समझना है। एक टीचर ने एक बच्चे को एक कंटाप खींच के मार दिया। हुआ क्या, बच्चे को लगी चोट, चोट लगी तो वहां क्या हो जाता, सूजन आ गई, ठीक है, सूजन आ गई। ये फर्स्ट पीरियड का मामला था, शुरुआत के सुबह के पहले पीरियड में एक टीचर ने बच्चे को किसी वजह से सजा दी जिसमें उसके चोट लग गई और हल्की सूजन आ गई। अब बच्चा ये सोच रहा है कि आज घर चलेंगे तो हम पापा को दिखाएंगे कि हमारे क्या हुआ, सूजन आ गई। बच्चा घर गया, अब घर पहुंचा बच्चा, लेकिन घर पहुंचते तक वो सूजन अपने आप खत्म हो गई। रिएक्शन तो टीचर के द्वारा हुआ ही था बेटा, रिएक्शन हुआ, रिएक्शन के बाद रिजल्ट भी मिला, लेकिन वह फिजिकल चेंज था। समझ में आया? वह दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आए तो कांटेक्ट में आए तो कुछ न कुछ चेंजेज आए, सूजन आई, सूजन के बाद वह समय के साथ क्या हुआ, कम हो गई। इसका मतलब बाद में जब वो पेरेंट्स तक पहुंचा तो पता चला कि यहां पर केस क्या है, यहां पर वो दिखाएगा पेरेंट्स को मुझे मारा गया, मुझे चोट लगी, लेकिन पेरेंट्स एक्सेप्ट क्यों करें, कैसे कर पाएंगे, क्योंकि प्रूफ ही खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि वो सूजन आई और खत्म हो गई। इसका मतलब प्रोडक्ट ए से बी में गया है, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट हुआ, फिर वह रिवर्स हो गया, तो ये क्या कहलाता है बेटा, फिजिकल चेंज कहलाता है, ठीक है। यानी किसी को चोट लगे, लगने के बाद सूजन आए, फिर वो कम हो जाए तो फिजिकल चेंज कहलाता है। लेकिन अगर दूसरे शब्दों में समझे कि अगर वही कट गया होता या फट गया होता या जरा भी आप कह सकते हो ब्लीडिंग हो गई होती, ऐसी सिचुएशन अगर बनती तो वह क्या कहलाएगा, वह इरिवर्सिबल कहलाएगा। यानी कि अब वो घाव तुरंत तो घटेगा नहीं, यानी रेट ऑफ रिएक्शन वहां पर क्या है, स्लो है। फिजिकल चेंज में रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट थी, रिएक्शन हुआ, सूजन आई, रिएक्शन, फिर सूजन कम हुई, तो रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट थी, जल्दी जल्दी सब हो गया। लेकिन जब ऐसी चोट किसी को लगती है तो वो क्या है, इरिवर्सिबल है, क्योंकि उसमें जो रिएक्शन हो रहा है उसकी रेट स्लो है, ये धीरे धीरे रिएक्शन हो रहा है। अब वो घाव भरेगा तो धीरे धीरे भरेगा ना, तो वो इरिवर्सिबल की कंडीशन हो गई। तो ये फिजिकल रिएक्शन और केमिकल रिएक्शन को हमने समझाया आपको, यानी केमिकल चेंज जो होता है वो एक फॉर्म से दूसरे में जाता है, फिर दूसरे से वापस नहीं आता है, इरिवर्सिबल होता है। और फिजिकल चेंज में रिवर्सिबिलिटी की बात करते हैं, केमिकल में इरिवर्सिबिलिटी की बात करते हैं। हम दोनों बात आपको समझा चुके हैं, हम इसके और आगे चलेंगे और अगली बात में क्या डिस्कस करेंगे जरा उसको समझिएगा। हम कहते हैं कि अब हम डिस्कस करने के कगार पे आ गए हैं what is chemical reaction. Mainly हमारा टॉपिक था बेटा कि केमिकल रिएक्शन क्या होता है, तो जरा गौर करिएगा। अब हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, अब हम डिस्कस करेंगे एक्चुअल में केमिकल रिएक्शन होता क्या है, ठीक है। यानी कि जो हमारा पहला टॉपिक था अब हम उसको डिस्कस करते हैं। हम कहते हैं, बड़ा प्यारा सा डेफिनेशन इसमें पढ़ते हैं कि when two or more than two reactants combine to form a new product, यानी हम कहते हैं when two or more than two reactant more than two reactants combine to form a new product with new property with new property is known as chemical reaction, is known as chemical reaction. बात ठीक है, यहां तक तो समझ में आ गई सर कि what is chemical reaction, हम श्योर हैं। हम कहते हैं ए और बी को मिला दिया तो हमने क्या बनाया, सी बनाया। एक जनरल केस है, ये हमारा क्या होता है रिएक्टेंट, और ये जो बनता है ये प्रोडक्ट होता है। बेटा पढ़ाने को तो सिर्फ इतना ही हुआ था, यानी सिलेबस की बात करो तो सिर्फ इतना सा है, लेकिन इतना पढ़ने से गाड़ी नहीं चलेगी। क्यों क्यों नहीं चलेगी? क्योंकि इतना पढ़ना आपके लिए लाभकारी नहीं है, क्योंकि हमें तो पूरे कॉन्सेप्ट पर चर्चा करनी है। एग्जाम्पल के तौर पर बड़े बेसिक से एग्जाम्पल, जैसे हम कहते हैं Na plus O two, तो ये क्या बनेगा N A two O। Sir आपको कैसे पता चल जाता है, हमें तो नहीं पता है, आपको भी पता होगा बेटा। वो कैसे पता होगा, जैसे ये सिंबल है, सिंबल में सोडियम है, ये ऑक्सीजन है। सिंबल के बाद हम वैलेंसी की बात करते हैं, सोडियम की वन है, ऑक्सीजन की टू है, क्रिस क्रॉस करा दोगे तो क्या आएगा, N A two O ही तो आएगा। आपने नाइन्थ में यही तो पढ़ा था। और अगर ये N A two O आएगा तो इसे क्या कहेंगे, सोडियम ऑक्साइड कहेंगे। हम कहते हैं कि इस तरह से हम प्रोडक्ट बना लेते हैं। लेकिन फिर सवाल आया C A plus O two से सी ए ओ बन जाएगा, कैसे, इसकी टू इसकी टू क्रिस क्रॉस करा दोगे बन जाएगा।
H two plus C L two से ये क्या बन जाएगा, एच सी एल बन जाएगा। यानी आप देख पा रहे हैं ये सभी किसके एग्जाम्पल हैं, केमिकल रिएक्शन के एग्जाम्पल हैं कि हम दो या दो से अधिक रिएक्टेंट को आपस में कंबाइन करके एक प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहे हैं और जो प्रोडक्ट बन रहा है उसकी प्रॉपर्टी रिएक्टेंट से हटके है, यानी प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी नई है। यही है केमिकल रिएक्शन। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। अच्छा बेटा, अगर किसी को इतना कॉन्सेप्ट जो कुछ पढ़ा रहा हूं, आप वीडियो देख रहे होंगे, आपको समझ में भी आ रहा होगा, कोई डाउट ऐसा सस्पेंस नजर आता है तो पर्सनली आप हमसे पूछ सकते हो व्हाट्सएप पर, चैनल पर। आप कोई भी डाउट है आपको इसी वीडियो के कमेंट सेशन में जाकर आप कमेंट कर दीजिए, हम आपको रिप्लाई कर देंगे, ठीक है। लेकिन आपकी पढ़ाई में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। कोई ऐसा टॉपिक आपको नहीं क्लियर हो रहा है तो आप हमें कमेंट में लिख करके भेजिए, हम आपको दोबारा पढ़ा देंगे। लेकिन जो मेन मोटिव हमारा है वो पढ़ने का और पढ़ाने का, वो ये है कि हमें अपनी पढ़ाई में कोई कोर कसर नहीं छोड़नी है और हर हालात में हमें पढ़ना है। हम आपको पढ़ाने के लिए सदैव तत्पर थे, हैं और रहेंगे भी। तो आप हमारी तरफ से कमी नहीं मिलेगी, लेकिन अपनी तरफ से मत करिएगा बेटा, ये हमारा सजेशन आपके लिए था। चलिए हम लोग अगली बात करते हैं। अगली बात में हम क्या डिस्कस करेंगे, एक छोटा सा टॉपिक ये आता है कि रिएक्शन तो हम जान गए सर कि what is reaction. अब हम कहते हैं what is chemical equation, यानी कि हम ये पढ़ते हैं कि केमिकल इक्वेशन क्या होता है। हम कहते हैं the symbolic representation of any chemical reaction. क्या पढ़ते हैं, the symbolic representation of any chemical reaction of any chemical reaction is known as chemical equation। यानी कि ओवरऑल हमने क्या समझा कि the symbolic representation of any chemical reaction is known as chemical equation। यानी किसी केमिकल रिएक्शन को सिंबल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करने का जो तरीका है वही केमिकल इक्वेशन कहलाता है। यानी केमिकल इक्वेशन और कुछ नहीं है, किसी रिएक्शन को रिप्रेजेंट कैसे करें, how to represent any chemical reaction is known as chemical equation. यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जैसे कोई रिएक्शन आपने लैब में कराया, प्रैक्टिकल मेथड आपने यूज किया, तो प्रैक्टिकल मेथड के बाद जो आप ऑब्टेन करते हो वह क्या है, वह तो प्रोडक्ट हो गया, लेकिन उसे पेन पेपर बेस्ड मेथड कैसे यूज करोगे, उसे कॉपी पर लिखोगे कैसे, कॉपी पर रिप्रेजेंट कैसे करो, क्या ओरली बताओगे क्या? नहीं, कॉपी पर रिप्रेजेंट करने का जो तरीका है उसके सिंबल को लिखकर जो हम रिप्रेजेंट करते हैं वह क्या कहलाएगा बेटा, उसी को हम केमिकल इक्वेशन कहते हैं। तो हमने आपको बताया केमिकल रिएक्शन क्या होता है, केमिकल इक्वेशन क्या होता है। जैसे आप कहते हो कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को हम आपस में मिला दें, आप कहते हो हाइड्रोजन को हमने ऑक्सीजन के साथ मिलाया तो हमने वाटर पाया, सही बात है, ये आपने प्रैक्टिकली कर लिया मान लो। लेकिन इसको रिप्रेजेंट कैसे किया जाए, तो हाइड्रोजन मतलब एच टू, ऑक्सीजन मतलब ओ टू, दोनों को मिलाया तो मिला क्या, एच टू ओ। ये जो वाटर बना यह क्या हो जाएगा, केमिकल इक्वेशन हो जाएगा। यानी केमिकल इक्वेशन रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ये बात आपको मालूम हो जानी चाहिए। अब हम कहते हैं एक छोटा सा कॉन्सेप्ट हमारे यहां और है, वह कॉन्सेप्ट क्या है उस पर भी बात कर लेंगे। वह कॉन्सेप्ट हमारा बेटा ये है कि देखिए difference between chemical reaction and equation. एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि what is the difference between chemical reaction and equation, ठीक है, chemical reaction and equation. C B S E board में बहुत समय पहले ये क्वेश्चन आता था, यानी कि केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन में क्या डिफरेंस है, ये क्वेश्चन बनता था बोर्ड में, लेकिन अभी नहीं आ रहा है, पिछले चार पांच सालों से इसके कॉन्सेप्ट खत्म हो गए हैं, यानी ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है। यानी हमने ये कहा कि पहला टॉपिक हो गया केमिकल रिएक्शन, अब हम इसमें दूसरे टॉपिक में बात करेंगे तो दूसरा हो जाएगा केमिकल इक्वेशन, यानी कि केमिकल रिएक्शन और केमिकल इक्वेशन, ये दोनों पॉइंट हमने नोट कर दिए। अब हम कहते हैं केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन को अगर हम रिप्रेजेंट करने की बात करें तो सबसे पहला पॉइंट आएगा क्या, अगर मतलब इसको हम डिफरेंशिएट करें कि फर्स्ट पॉइंट कैसे होगा, सेकंड कैसे होगा, तो इसमें डिफरेंस बताने का तरीका पहले तो डिफाइन कर लो इसको, ठीक है। अब हम इसमें फिर से नहीं लिखेंगे, आपका होमवर्क है। डेफिनेशन में क्या लिखोगे, आप लिखोगे when two or more than two reactant combine to form a new product is known as chemical reaction. यहां पर डिफाइन कैसे करोगे, आप लिखोगे the symbolic representation of any chemical reaction is known as chemical equation, यानी कि केमिकल रिएक्शन को रिप्रेजेंट करने का तरीका इक्वेशन हो जाएगा। यहां इसकी डेफिनेशन लिखोगे, यहां इसको डेफिनेशन लिखोगे। सेकंड पॉइंट लिखोगे it is an experimental process, यानी ये जो केमिकल रिएक्शन होता है ये क्या है, it is an experimental process, यह एक एक्सपेरिमेंटल प्रोसेस है, यानी एक्सपेरिमेंट्स की मदद से हम इसको देखते हैं। और सेकंड क्या होगा, it is pen paper based method, ये क्या होगा, पेन पेपर बेस्ड मेथड, यानी बेटा कि ये जो सेकंड वाला पार्ट हो गया ये पेन पेपर बेस्ड मेथड हो गया और ये आपका एक एक्सपेरिमेंटल प्रोसेस हो गया। तो दो बात हमने डिस्कस की, एक आपसे कही कि यह एक एक्सपेरिमेंटल प्रोसेस है और ये एक पेन पेपर बेस्ड मेथड है, और दूसरा यहाँ डिफाइन कर लोगे। ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट था जो हम आपसे डिस्कस कर रहे थे। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए।
जहां तक हम देख पा रहे थे कि अभी इतनी देर में हमने आपको आज का जो हमारा टॉपिक था आप देखे होंगे, इसके पहले हमने डिस्कस किया था। आज की क्लास में हमें पढ़ना था what is chemical reaction and equation, यानी chemical reaction and equation discuss करना था, वो हम लोगों ने पढ़ लिया है। उम्मीदन हमने आपको बेहतर तरीके से समझा भी दिया। हमने कई टॉपिक्स पर डिस्कशन कर लिए। पहला कि रिएक्शन क्या होता है, फिजिकल रिएक्शन क्या होता है, केमिकल रिएक्शन क्या होता है, ठीक है, केमिकल रिएक्शन क्या होता है, इक्वेशन क्या होता है, केमिकल इक्वेशन क्या होता है।